नमस्कार। बड़े लोग कहते हैं ना कि कुछ भी शब्द बोलने से पहले, कुछ भी शब्द लिखने से पहले दस बार सोच लेना। वो ऐसे ही थोड़ी कहते हैं क्या? इसका प्रेजेंट टाइम में एग्जाम्पल आप देख रहे हो, adipurush, ओम राउत की मूवी adipurush अभी आई और क्या हुआ, 600 करोड़ में मूवी बनी और 400 करोड़ ही कमा सकी। उससे पहले ही मूवी का विवाद उठने लगा। और विवाद कैसा उठा, उठा खराब डायलॉग को लेकर। कुछ डायलॉग तो ऐसे थे, एक डायलॉग मेरे को याद आ रहा, कपड़ा तेरे बाप का, तेल तेरे बाप का, लंका तेरे बाप की और जलेगी भी तेरी। ऐसे डायलॉग लिखे और विवाद उठ खड़ा हुआ और मूवी का बायकॉट होने लगा और लोगों ने मूवी देखना बंद कर दिया। यहां तक कि डायरेक्टर को डायलॉग भी चेंज करने पड़े। तो अब आप देख लो आपके सामने कि कुछ भी बोलो, कुछ भी सुनो और कुछ भी लिखो, उससे पहले दस बार सोच लेना। आप किसी को कुछ बात बोलो तो सोचना, थिंक करना कि what will be effect on other person. अगर आप कुछ भी बोल रहे हो ना सामने वाले व्यक्ति को, तो जरा सोचना कि क्या इफेक्ट पड़ेगा सामने वाले व्यक्ति पर। आप कुछ भी लिख रहे हो किसी के लिए तो लिखने से पहले भी दस बार सोचना, क्या मेरे शब्द सही हैं, क्या मेरे शब्दों में वजन है, क्या मैं लिख रहा हूं जो सामने वाले के लिए सही होंगे। अगर नहीं तो आपके लिए सबसे बड़ा बैड पॉइंट होगा। तो किससे भी बोलो, कुछ भी लिखो, तो ऐसा लिखना, ऐसा बोलना कि सामने वाला आपसे प्रभावित हो जाए, सामने वाला आपका मुरीद हो जाए, सामने वाला आपका फैन हो जाए। मनोज मुंतशिर ने अच्छे अच्छे गाने लिखे, इस फिल्म के डायलॉग भी उन्होंने ही लिखे। लोग इनको बहुत ही अच्छा मानते थे, लोग इनको पूजते थे, और सिर्फ एक गलती, सिर्फ कुछ खराब डायलॉग की वजह से उनकी सारी इमेज पर पानी फिर गया।
तो कहते हैं ना कि जब बोलो तो दस बार सोचना, जब लिखो तो दस बार सोचना, क्योंकि आपकी एक लिखावट से, आपकी एक बोली से आपका पूरा चरित्र बर्बाद हो सकता है। आपकी मेहनत की कमाई हुई इतनी सारी दौलत जीरो में बदल सकती है। आपने जो वर्षों से कमाई अपनी इमेज, वो जीरो साबित हो जाती है। मनोज कुमार ने अपनी इमेज वर्षों से कमाई थी और चंद दिनों में मिट्टी में मिल गई। कैसे? कुछ खराब डायलॉग की वजह से। तो आप भी अपनी लाइफ में ध्यान रखो, कुछ भी बोलो, कुछ भी लिखो, उससे पहले दस बार सोचो कि यार कि मेरी इमेज पर क्या फर्क पड़ेगा। आप किसी से गाली गलौज करते हो, आप किसी से बैड व्यवहार रखते हो, आप किसी से अच्छा बिहेवियर नहीं रखते हो, तो आपके लिए बहुत ही खराब साबित हो सकता है ये। आप तो नॉर्मली बातों बातों में कुछ बात बोल जाते हो, लेकिन सामने वाले व्यक्ति के दिल पर वार कर जाती है वो बातें, और जब दिल पर वार करती है ना, तो वह आपके लिए सदा सदा के लिए दुश्मन बन जाता है। इसलिए ध्यान रखना यार, किससे कुछ भी बोलो, किसी को कुछ भी लिखो ना, उससे पहले दस बार सोच कर बोलना और दस बार सोच कर लिखना, वरना यह आपकी लाइफ के लिए बहुत बड़ा खतरनाक मुद्दा बन सकता है। आपकी इमेज हीरो से जीरो बन जाती है। इसलिए ध्यान रखना, सोच समझ कर बोलना, सोच समझ कर लिखना और सोच समझ कर सुनना।